इस lecture में हम तीन या तीन से ज़्यादा वेरिएबल्स को एनालाइज करना सीखेंगे, किस तरीके से उन्हें एनालाइज किया जाता है और कैसे एक्सप्लोर किया जाता है। तो एक बात याद रखें, हमारे पास excel की काफ़ी एडिन्स मौजूद हैं, लेकिन जो एडिन मैंने अभी आपको बताई है इसमें excel की एडिन से कहीं ज़्यादा मवाद है। तो ये दोनों चीज़ें मैं आपको भी क्लियर कर देता हूँ। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। मैंने आपको जो एडिन बताई थी वो हमने इंस्टॉल की थी। इसके अलावा excel की भी एडिन है। अगर आप यहाँ पे एडिन्स पे जाके यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एनालिसिस टूल पैक आ जाएगा। ये excel का अपना टूल पैक है। इस पे जाने के बाद आपको मल्टीपल टेस्ट मिलेंगे। डेटा पे क्लिक करें, data analysis tool pack open हो जाएगा and there you have a lot of tests, lot of analysis here. लेकिन ये एनालिसिस फिर भी कम है as compare to the add in जो मैंने आपको इंस्टॉल करवाई है पिछले lecture के अंदर, जिसका नाम है रियल statistics रिसोर्स पैक। यहाँ पे क्लिक करने से हमने डाउनलोड किया और इसको फिर ऐड किया, ठीक है। तो ये वाली एड इन हम यूज़ कर रहे हैं और इस एड इन में बहुत ज़्यादा एनालिसिस हैं एज़ कंपेयर टू excel के एनालिसिस। अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे बाई वेरिएट की बजाय मल्टी वेरिएट की तरफ मूव करते हैं। हम सिर्फ और सिर्फ टी टेस्ट वगैरह के टेस्ट कर रहे हैं। अगर बाई वेरिएट की बात की जाए, अगर सैंपल साइज 30 से ज़्यादा हो तो आप जी टेस्ट यूज़ करेंगे, जो अभी तक हमारे लिए नहीं हुआ। मल्टीवेरिएट की तरफ मूव करते हैं। यूजुअली मल्टीवेरिएट एनालिसिस तब किया जाता है जब आपके पास सैंपल्स या वेरिएबल दो या दो से ज़्यादा, तीन या तीन से ज़्यादा हो, यानी कि दो से ज़्यादा हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने कंपेयर करना है तीन चीज़ों को, मेरे पास कॉलम्स हैं तीन। से फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ students, teachers and then parents, ठीक है। और यहाँ से स्टूडेंट्स एंड टीचर्स की हम जो है वो अपने पास वैल्यूज़ ले आते हैं और पेरेंट्स की हम ऐड कर देते हैं। ऑफ कोर्स टीचर्स और स्टूडेंट्स की पेरेंट्स से ज़्यादा एजेस होती हैं, तो अगर मैं पेरेंट्स से कम होती हैं, अगर मैं यहाँ पे 50 से स्टार्ट करूँ, 56 आ जाएगा, 49 आ जाएगा, 48 आ जाएगा, फिर अक्सर औक़ात 42 एंड then 40। तो मैंने तीनों की एजेस यहाँ पे लिख ली हैं, पेरेंट्स, टीचर्स एंड स्टूडेंट्स, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। अब हम इन तीनों को कंपेयर करके देखते हैं। अगेन एड इन पे जाऊँगा, statistics पे जाऊँगा, टूल्स जो एड इन मैंने की है वो वाली क्लियर चेक करता हूँ। हमारे पास ANOVA टेबल होता है, टू फैक्टर ANOVA होता है, वन फैक्टोरियल ANOVA होता है, one way repeated measure of ANOVA होता है। There are many other test as well. फिर यहाँ पे मल्टीवेरिएट एनालिसिस के अंदर भी मनोवा है and there are many other test as well. तो यहाँ से भी आप कोई भी एनालिसिस कर सकते हैं, जैसे ANOVA है, वन फैक्टर ANOVA पे क्लिक करूँ तो ये वन फैक्टर ANOVA आ जाएगा। यहाँ पे आप इनपुट रेंज ऐड कर सकते हैं, ठीक है, और इसको आप ANOVA टेस्ट की बेस पे फिर देख सकते हैं। एंड let's see कि यही काम excel की एड इन कैसे करती है। पहले डेटा पे क्लिक करते हैं, डेटा एनालिसिस पे चले जाते हैं।
यहाँ पे हमारे पास है ANOVA two factor with replication, ANOVA two factor without replication और सिंगल फैक्टर। मैं सिंगल फैक्टर पे क्लिक करता हूँ। इनपुट रेंज हमारे पास है ये वाली, इन तीनों को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। लेट्स सी क्या होता है। ग्रुप्ड बाय कॉलम्स कर लेता हूँ, या रोज भी हैं, कॉलम्स की बेस पे हमने की हैं। Label in the first row, ठीक है। और आउटपुट रेंज मैं चाहता हूँ इसी एनालिसिस की यहाँ पे आ जाए। मैं ओके करता हूँ एंड here you go, ये आपके पास सिंगल फैक्टर ANOVA का रिजल्ट आ गया। ANOVA किसे बोलते हैं? ANOVA is analysis of variance, ठीक है, analysis of variance बोला जाता है इसे। और मैंने अपने पिछले lecture के अंदर, जो लोग डेटा एनालिसिस बूट कैंप के अंदर इनरोल्ड हैं उनको पता है कि मैंने बड़ी डिटेल में बताया हुआ है। अगर आप बुक पे जाएंगे, यहाँ पे ANOVA लिखेंगे सर्च बार के अंदर, देन यू विल सी कि ANOVA को मैंने बड़ी डिटेल के अंदर यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है कि ANOVA होता क्या है, हाइपोथेसिस टेस्टिंग में ANOVA का क्या रोल है, पी वैल्यूज़ क्या होती हैं, स्टेटिस्टिकल टेस्ट कौन कौन से हैं, so on and so forth. तो ये एक छोटी सी डायग्राम आपको मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे कि स्टैटिस्टिकल टेस्ट के अंदर अगर आप न्यूमेरिकल डेटा को एनालाइज कर रहे हैं और डेटा होमोजीनियस है तो पैरामेट्रिक टेस्ट लगते हैं, वरना नॉन पैरामेट्रिक। और ये सारी की सारी डिटेल मैंने यहाँ पे बताई है। टी टेस्ट हमने कर ली है। पैरामेट्रिक टेस्ट के अंदर हमारे पास वन वेरिएबल है तो सैंपल साइज ज़्यादा होगा तो Z test and T test ये दोनों क्यों यूज़ होने यहाँ पे बताया हुआ है। And then we have some other test. अगर आप देखें तो हमारे पास अगर टू कॉन्टिन्यूस डिपेंडेंट वेरिएबल हैं तो कोरिलेशन होगा जो हमने पहले कर लिया जिसमें पियर्सन कोरिलेशन था। फिर हमारे पास टू वेरिएबल्स है तो हमने इंडिपेंडेंट सैंपल पे इंडिपेंडेंट टी टेस्ट किया, ठीक है। थ्री या ज़्यादा वेरिएबल्स होंगे तो उसमें हमने देखना है वन अगर कॉन्टिन्यूस है, ठीक है, कॉन्टिन्यूस डिपेंडेंट वेरिएबल है, only one is continuous dependent variable, two और मोर कॉन्टिन्यूस डिपेंडेंट वेरिएबल होंगे तो हम ANOVA लगाएंगे, वरना वन फैक्टर ANOVA लगेगा। सो मैं सिंपली आपको ANOVA की एक एग्जांपल दिखा देता हूँ पहले, आप कैसे लगाएंगे, किस तरीके से लगाएंगे वो भी आपको बता देता हूँ, and then we will understand कि किस तरीके से ये काम चल रहा है। अगर आप गौर करें हमारे पास यहाँ पे बेसिकली जो कॉलम है ना वो इस तरीके से है। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारे पास यहाँ पे है ANOVA सिंगल फैक्टर है, सिंगल फैक्टर ANOVA है हमारे पास। और अगर आप गौर करें समरी इसकी ये है कि स्टूडेंट्स, टीचर एंड पेरेंट्स का काउंट है छः छः छः, सम है इनका ये, एवरेज ये है और इनका वेरिएंस ये है। तो ये बेसिकली डिस्क्रिप्टिव समरी हमारे पास आ गई। फिर ANOVA की बात करते हैं। अगर आप गौर करें तो सोर्स ऑफ वेरिएशन हमारे पास बिटवीन ग्रुप्स है या विद इन ग्रुप्स है। सम ऑफ स्क्वायर्स आ जाता है, डिग्री ऑफ फ्रीडम आ जाती है, यहाँ पे मीन स्क्वायर आ जाता है, फिर एफ statistics आ जाती है, पी वैल्यू आ जाती है एंड एफ क्रिटिकल आ जाता है। कहने का मकसद ये है कि अगर इन तीनों ग्रुप्स में कोई फ़र्क हुआ, यानी कि जो हमारा नल हाइपोथेसिस है, पहले वो बता देते हैं, वो स्टेट करता है कि student equal to teachers equal to parents.
कि इन तीनों की एजेस बराबर हैं। अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस क्या कहता है? वो ये कहता है कि स्टूडेंट की age is not equal to, या आप कह सकते हैं there is a difference between ages, ठीक है, सिंपल। इसका मतलब ये हुआ कि अगर पी वैल्यू हमारे पास लेस देन 0.05 है, then we will reject this null hypothesis. इसका मतलब ये है कि इन तीनों में फ़र्क है। फ़र्क कितना है, किसमें कितना है, we are not discussing that, we are just saying कि इन तीनों की एजेस में फ़र्क है, ठीक है। और किस बेस पे बता रहे हैं, ये पी की वैल्यू के बेस पे। अब आप देखें ये पी की वैल्यू इतनी कम है, 4.000 समथिंग, और फिर आपके पास ये वैल्यू आ रही है, क्योंकि ये साइंटिफिक नोटेशन के अंदर लिखी हुई है। अगर आप इसको नंबर की फॉर्म में लिखें then it is something like this. तो ये पी की वैल्यू इतनी कम है, इसका मतलब है इसके अंदर बहुत ज़्यादा आपके पास जो पी की वैल्यू है वो छोटी है। Then we can simply say कि इन तीनों के अंदर फ़र्क है, यानी कि आपके पास यहाँ पे इन तीनों वैल्यूज़ के अंदर फ़र्क है। analysis of variance आपको सिर्फ यही बताता है कि तीनों वैल्यूज़ के अंदर आपके पास फ़र्क मौजूद है। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको, समझ आ गई बात की? तो पी वैल्यू जो है हमारे पास, that is the most important value whenever you are talking about any statistical, statistical analysis. ठीक हो गया। इसका मतलब है पी की वैल्यू सिग्निफिकेंट है। इसका मतलब ये हुआ कि पी की value P is less than 0.05, that means we are actually rejecting this null hypothesis, that means we are actually accepting the alternate hypothesis. ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि पी की वैल्यू पे सब सारी गेम पी की वैल्यू के ऊपर है, प्रोबेबिलिटी की वैल्यू के ऊपर। अब आप सोच रहे होंगे पी की वैल्यू, पी की वैल्यू, पी की वैल्यू क्या होती है। So again I would recommend कि आप यहाँ पे जाएं, पी वैल्यू को गौर से पढ़ें कि ये क्या है, और बड़ी रोमन urdu के अंदर मैंने आपको बताया हुआ है, इसका थ्रेशोल्ड भी बताया और जितने भी स्टेटिस्टिकल एनालिसिस हैं उनके बारे में भी बात की हुई है। यहाँ तक क्लियर हो गया जी। इसको बोलते हैं ANOVA. अब ANOVA आपने लगा लिया, आपको पता लग गया इन तीनों में फ़र्क है, लेकिन अगर आपने ये फ़र्क फाइंड आउट करना है कि स्टूडेंट और टीचर में कितना फ़र्क है, टीचर और पेरेंट्स में कितना फ़र्क है, पेरेंट्स और स्टूडेंट्स में कितना फ़र्क है, तो आप क्या करेंगे, आप दो दो का बाइवेरिएट एनालिसिस करेंगे, बी सी का, ए बी का और ए सी का। ठीक है, यानी कि आपके पास तीन वैल्यूज़ हैं, ए बी एंड सी। ठीक है, स्टूडेंट्स, teachers and parents, right जी। अब आपने क्या करना है, इन तीनों के कम्बिनेशन बना लेंगे। कैसे कम्बिनेशन बनेंगे? ए और बी का एनालिसिस, ए और सी का एनालिसिस एंड बी और सी का एनालिसिस। तो ये तीनों कम्बिनेशन या तो आप टी टेस्ट के थ्रू कर लें, पहला तरीकाकार होता है टी टेस्ट के थ्रू। दूसरा तरीका एक और होता है जो वैलिड है, that is doing post hoc analysis. Post hoc analysis, post hoc tests भी बोला जाता है उन्हें। पोस्ट हॉक टेस्ट क्या होते हैं? जब आप ANOVA लगा लेते हैं, ANOVA को फर्दर ग्रुप्स के अंदर डिवाइड करके उनके एनालिसिस करने को पोस्ट हॉक टेस्ट बोला जाता है। और वो पोकर, पोकोस टेस्ट कौन कौन से हैं? टकी एच एस डी, टकीज एच एस डी, इसके अलावा है बर्न-, अ, बर्नौलिस, लेट मी सी, डंकन भी है, डंकन मल्टीपल रेंज टेस्ट है। और अगर आप यहाँ पे स्टैटिस्टिकल टेस्ट में जाएंगे, यहाँ पे पोस्ट हॉक टेस्ट में जाएंगे, you will see all the numbers. Tukey H S D है, बॉनफेरोनी है, शेफेज टेस्ट है, डर्न्स टेस्ट है, होम्स मेथड है, फिशर एल एस डी है, फिर आपके पास वेल्श क्यू टेस्ट है जिसमें रेयांस आइनॉट गैब्रियल वेल्श टू है, फिर आपके पास न्यूमैन क्योल्स है। There are many other test. तो यूजुअली जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो टकी एच एस डी है या डुन्स टेस्ट है या बॉनफेरोनी टेस्ट है, ठीक है। सो यूजुअली आप टकी टेस्ट या बॉनफेरोनी टेस्ट जो है इन दोनों को यूज़ कर लेते हैं to do some kind of post hoc analysis. अब देखते हैं कि ये तो हमने एनालिसिस कर लिया, एडिन्स में हमारे पास पोस्ट हॉक मौजूद है या नहीं है। मैं थोड़ा सा और इसको जाता हूँ, इसके अंदर ANOVA पे क्लिक करते हैं, हमारे पास ANOVA ही है सिर्फ, और उसके अलावा हमारे पास बाकी भी हैं, स्प्लिट प्लॉट है, देयर आर मेनी अदर। तो हम देखते हैं कि मल्टीवेरिएट में हमारे पास यहाँ पे बर्नर्स मिल्सन टेस्ट है, नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट है, काई स्क्वेयर्ड इंडिपेंडेंस वो हम बाद में देखते हैं, पावर सैम्पल साइज टेस्ट है, we don't need that. ANOVA पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करते हैं and here you have the test. Input range आप बता देते हैं, क्रुक्सल वालिस है, ANOVA फॉलोअप, ये पड़े हैं जी। अब देखा आपने, मज़ा देखा चीज़ का कि जो स्टैटिस्टिकल टेस्ट excel की अपनी एडिन के अंदर मौजूद नहीं है वो ANOVA के अंदर ऑटोमेटिकली मौजूद हैं विद द एड इन जो मैंने आपको बताई है, which is very important add in real statistics resource pack वाली, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, सेम इन्हीं वैल्यूज़ पे वन वे ANOVA लगाना है, but I will just copy this paste it here, और यहाँ पे excel की एड इन की बजाय मैं अपनी जो रियल स्टैटिस्टिक की एड इन है उसको यूज़ करता हूँ, वन वे फैक्टर। यहाँ पे इनपुट रेंज में मैं ये वाली रेंज दे देता हूँ तीनों, और हम क्या-क्या करने वाले मैं आपको बताता हूँ। ANOVA लगाना है, ठीक है, आप बाकी टेस्ट भी लगा सकते हैं, ब्राउन फोर्सिथ टेस्ट है, क्रुक्सुल वालिस है, वेल्श टेस्ट है, लेविन टेस्ट है, रैंडम फैक्टर टेस्ट है, you can do a lot of things. मैं यहाँ पे लेविन टेस्ट पे भी क्लिक करता हूँ, ये बेसिकली आपकी होमोजेनिटी टेस्ट होता है। अच्छा, फिर आपके पास अगर ANOVA लग गया तो टकी एच एस डी भी परफॉर्म कर दें, ठीक है, एंड डनेट्स टेस्ट भी परफॉर्म कर दें, पेयर वाइज टी टेस्ट भी कर दें। तो Tukey H S D, Dunnett's and pair wise T, T test मैंने कर दिया। Kruskal Wallis follow up test अगर आपने करना है तो उसके लिए आप ये डन्स टेस्ट कर सकते हैं, पेयर वाइज एम डब्ल्यू कर सकते हैं, बट डन्स टेस्ट मेरे ख्याल से ठीक है। क्रुक्सुल वॉलिस क्यों होता है, ये बेसिकली इसका अगेंस्ट नॉन पैरामेट्रिक का टेस्ट होता है। फिर बॉनफेरोनी करेक्शन है या डन्स या सिदाक करेक्शन है, मैं बॉनफेरोनी करेक्शन पे डिपेंड करता हूँ क्योंकि दिस करेक्शन इज बेटर। जो जिनको statistics का पता है उनको पता है, जिनको नहीं पता आपको जो काम है वो मैं अभी आपको बताता हूँ, आपका इंपॉर्टेंट काम क्या है। मैं यहाँ पे इसको ओके करता हूँ एंड ये रहे जी सारे test within few clicks. Sorry, okay जी, ये मेरे पास ANOVA सिंगल फैक्टर मैंने लगाया, ये तीन ग्रुप्स हैं, ये इनकी समरी आ गई जो ऊपर भी आई थी, लेकिन समरी के साथ साथ इसने कुछ और भी दिया है। यहाँ पे चेक करें, अल्फा है, पी वैल्यू हमारे पास सिग्निफिकेंट वैल्यू कितने अल्फा की वो आ गई, स्टैंडर्ड एरर आ गई, lower and upper confidence interval आ गया। फिर ये तीनों के मीन्स आ गए, क्योंकि आपको मैंने बताया है, सॉरी ये मीन्स आ गए, टाइप आ गई, लेविन्स टेस्ट के अंदर मीन्स हैं, मीडियंस हैं एंड ट्रिम्ड मीन्स हैं। सो इसको मैं बाद में बताता हूँ ये क्या होता है, बट जो मेन चीज़ है उसको हम देखते हैं। तो ये अगर आप गौर करें, अगर मैं थोड़ा सा स्क्रीन को नीचे ले, अ, जूम आउट करूँ तो ये आप देखें कि राइट टू लेफ्ट आपके पास सारे के सारे टेस्ट लग चुके हैं, ठीक है, अ, लेफ्ट टू राइट सॉरी। तो ये हमारे पास जनाब डिस्क्रिप्शन आ गई, ये ANOVA लगा हुआ है, बिटवीन ग्रुप जो हमारे पास है, विद इन ग्रुप जो हमारे पास है, वो सारे के सारे रिजल्ट यहाँ पे आ गए। Now we will go to the right side. ये है टकी एच एस डी टेस्ट, ठीक है। टकी एच एस डी क्या कर रहा है, क्रैमर्स टेस्ट या टकी एच एस डी ये करता है स्टूडेंट्स, टीचर एंड पेरेंट्स के दरमियान ये बेसिकली तीनों को कंपेयर करेगा। कैसे करेगा अभी देखिएगा। यहाँ पे अगर आप गौर करें आपके पास एक पी वैल्यू है, दूसरी पी वैल्यू और ये तीसरी पी वैल्यू है, ऐसे ही है, एक, दो और तीन। और ये तीनों पी वैल्यूज क्या बता रही हैं अभी देखिएगा। स्टूडेंट्स और टीचर आपस में इनका फर्क है या नहीं, this P value will show that. Students versus parents का फर्क है, this P value will show that. Teachers and parents का फर्क है, then this value will show that. तो इसका मतलब है टकी एच एस डी टेस्ट जो है ये बेसिकली आपको बता रहा है कि आपके पास जो एनालिसिस आपने किया है उन तीनों में कितना फ़र्क है। उन तीनों का मीन भी है, स्टैंडर्ड एरर भी आ गई, क्यू stat भी आ गई उनकी, और आपके पास बाकी चीज़ें भी आ गई। ये बेसिकली क्यू टेस्ट भी है और आप इस तरीके से इसको एनालाइज करके फर्दर रिफाइन भी कर सकते हैं। आगे चलते हैं, ये आ गया जनाब डनेट्स टेस्ट। ये सेम वही चीज़ है, टीचर एंड पेरेंट्स, इन दोनों का टेस्ट है। बेसिकली ये आपको बताएगा कि किस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं डनेट टेस्ट को स्टूडेंट, टीचर्स एंड पेरेंट्स के दरमियान। डी टेस्ट या डनेट टेस्ट के अंदर ये चीज़ें यूज़ हो जाएंगी। फिर पेयर वाइज टी टेस्ट आपके पास आ गया। पेयर वाइज टी टेस्ट का मतलब है कि स्टूडेंट टीचर का टी टेस्ट लग गया ऑटोमेटिकली, स्टूडेंट एंड पेरेंट्स का लग गया, एंड टीचर एंड पेरेंट्स का। तो आपके पास पेयर वाइज एनालिसिस यहाँ पे टी टेस्ट की बेस पे भी आ गया, which you can show in your analysis. Then you have again Dunnett test और यहाँ पे ग्रुप्स का एनालिसिस आ गया। So this is very important add in. इसी वजह से मैं कहता हूँ कि ये एड इन आप ज़रूर यूज़ करें, इससे आपको तीनों के तीनों ग्रुप्स का आपस में फ़र्क भी पता चल जाएगा और बाकी चीज़ों का भी पता चल जाएगा। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। अगर आप गौर करें तो ANOVA हमें ये बता रहा है और टकी टेस्ट हमें ये बता रहा है कि तीनों में ही सिग्निफिकेंट फ़र्क है, बजाय इसके जो आपके पास स्टूडेंट्स एंड टीचर्स हैं, अगर इनकी वैल्यू देखी जाए तो ये मेरे पास थोड़ी सी इस तरीके से आ रही है, that shouldn't be like this, लेकिन हम देखते हैं कि क्या फ़र्क आ रहा है स्टूडेंट्स एंड टीचर्स का, देन हमारे पास ये दोनों का, and then we will see कि हमारे पास बाकी फ़र्क क्या है। सो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक प्लॉट बनाएंगे, इंसर्ट करते हैं, बल्कि मैं जो, आ, यहाँ पे इनको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करने के बाद इंसर्ट करता हूँ और इंसर्ट करने के बाद प्लॉट बना सकता हूँ। सिंपली कौन सा प्लॉट, वही बार प्लॉट, लेकिन उसके लिए मुझे मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन चाहिए होगा, आपको भी पता है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक रो ऐड करता हूँ, सिंपली राइट क्लिक करके इंसर्ट रो, तो ये मेरे पास रो आ गई। एक में मैं मीन सभी के रख लेता हूँ और एक में मैं स्टैंडर्ड एरर रख लेता हूँ, ठीक है। सो इन दोनों में अब मैंने मीन और स्टैंडर्ड एरर रखनी है। मैं यहाँ पे एवरेज का फार्मूला लगाता हूँ जो मैंने आपको पहले बताया था। ये आ गया एवरेज और ये आ गया मेरे पास स्टैंडर्ड एरर और बाकी चीज़ें। अब आपने नोट किया कि ये मैं अननेसेसरी काम क्यों कर रहा हूँ, मेरे पास ऑलरेडी मौजूद नहीं है मीन नीचे, अगर गौर करें आप, ये मेरे पास स्टैंडर्ड एरर है इन तीनों की, ये इनका मीन है, तो मैं यहीं से नहीं बना सकता प्लॉट अगर आप गौर करें तो। तो मैं यही काम करता हूँ, आप कॉपी पेस्ट, ये आ गई मेरे पास मीन्स तीनों के, copy right click and transpose, और यहाँ पे मैं इनका लिंक ऐड कर दूंगा, बल्कि एज ए वैल्यू ऐड कर देता हूँ। अच्छा, यहाँ पे अब स्पेशल पेस्ट आएगा। मैंने जैसे इसे कॉपी किया, कॉपी करने के बाद यहाँ पे क्लिक किया, कंट्रोल आल्ट वी प्रेस किया। अब ये क्या करेगा, सिर्फ वैल्यूज़ पेस्ट करेगा और उन्हें ट्रांसपोज कर देगा, सिर्फ values and transpose like this. इसी तरीके से स्टैंडर्ड एरर कॉपी राइट क्लिक, बल्कि control alt V, values and transpose, okay. तो ये मेरे पास मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन दोनों की आ गई है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको सिलेक्ट करता हूँ, इंसर्ट पे जाता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ, मोर कॉलम्स पे जाता हूँ, टेम्पलेट्स पे जाता हूँ। ये वाला मेरे पास इस तरीके से ऑटोमेटिकली मेरे पास एक मेरा टेम्पलेट पड़ा हुआ है, मैं इसी को यहाँ पे यूज़ करता हूँ। अब इसमें ये तीसरी वैल्यू आ गई है, ये इसका मुझे अभी कोई फ़ायदा नहीं है, so I will just do like this. P value को भी मैं रिमूव कर देता हूँ for now because we don't need here. अब हम क्या करेंगे, ये तीसरी जो बार है इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं, तीसरी बार को, और फिर हम देखते हैं कि हमारा जो काम पहले हमने किया है वो किस तरीके से चलता है। इसे मैं सॉलिड फिल नहीं, नॉट लाइक दैट, इस बार पे क्लिक करना है, सॉलिड फिल पे ना, सिर्फ एक पे सॉलिड फिल। इसको मैं थोड़ा सा ये वाला कलर दे देता हूँ, या मैं इसको पर्पल दे देता हूँ। पर्पल कलर दे दिया। इसका मैंने बॉर्डर जो है वो सॉलिड लाइन करके यहाँ से वन कर दिया, जो मैंने पहले भी किया था। अब मैं क्या करूँगा, ऐड पे जाके, एरर्स बार पे जाके, मोर ऑप्शंस पे जाके, आपको भी पता है कि यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद स्पेसिफाइड वैल्यूज़, और ये हैं जी हमारी स्पेसिफाइड वैल्यूज़, पॉजिटिव भी नेगेटिव एरर भी, ओके कर दिया। ये हमारे पास वैल्यूज़ आ गई स्टैंडर्ड एरर की, ठीक है, क्योंकि टेम्पलेट में ऑलरेडी ये सारी सेटिंग हुई है तो इस तरीके से आ गया। अब क्योंकि हमारे पास टीचर, स्टूडेंट और साइड पे एजेस हैं, तो हम यहाँ पे एज लिखेंगे, ईयर्स लिखेंगे एंड इसको बोल्ड कर देंगे और यहाँ से ऑटोमेटिक कलर कर देंगे, ठीक है। अब आपने किस तरीके से फ़र्क शो करवाना है तीनों का, वो हम देखते हैं। अगर आप गौर करें, आपके पास यहाँ पे ये जो ग्रुप्स आपके पास आए हैं किसी भी एक टेस्ट के, आप अगर गौर करें तो यहाँ पे आपके पास स्टूडेंट्स और टीचर का पी वैल्यू पॉइंट ज़ीरो सिक्स है, यानी कि there is no difference between students and teachers. ऐसे ही है, स्टूडेंट्स एंड टीचर के अंदर कोई फ़र्क नहीं है अकॉर्डिंग टू द टकी एच एस डी टेस्ट। लेकिन अगर आप पेयर्ड वाइड टी, टी टेस्ट पे जाएं, पेयर्ड वाइड टी टेस्ट पे जाएं, तो इन तीनों में ही फ़र्क है, ठीक है। इसका मतलब है हर स्टेटिस्टिकल टेस्ट अपनी स्पेसिफिक अजम्पशन रखता है। सो अगर मैं कहूँ इन दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, that means how I can show that. यहाँ पे मैं ए लिखता हूँ, इसको मैं बोल्ड कर देता हूँ, गौर कीजिएगा मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे।
ये मैंने ए लिखा, इसे बोल्ड कर दिया, इसी को मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, यहाँ पे भी मैं इसको ए रहने देता हूँ, फिर इसे पेस्ट करता हूँ, यहाँ पे ला के इसको बी कर दूंगा। सो, अब आपको एक चीज़ नज़र आ रही है, according to the ANOVA analysis of variance and post hoc analysis, जो ग्रुपिंग हमने की है इन तीनों की, दैट शोज कि जिनके सिमिलर लेटर्स हैं they don't have any significant difference, but on the other side letters differing with each other have significant differences among each other. यानी कि ए और बी दोनों डिफरेंट है ना, इसका मतलब है स्टूडेंट्स और पेरेंट्स की जो एजेस हैं वो भी डिफरेंट है। इसी तरीके से टीचर्स एंड पेरेंट्स डिफरेंट हैं, इसी तरीके से ए और बी भी डिफरेंट हैं। यानी कि जब लेटर टोटली डिफरेंट होंगे that means everything is different, जो भी हमने यहाँ पे शो की है। एंड दिस इज़ हाउ आप अच्छे से समझ सकते हैं कि आप पोस्ट हॉक एनालिसिस को कैसे शो करते हैं। समझ आ गई बात की? क्लियर हुई बात? यहाँ पे आपने एस्टेरिक नहीं लगाने, यहाँ पे आप इस तरीके से चीज़ों को शो करेंगे और आप लीजेंड में, यानी कि जब ये फिगर कहीं पे अपलोड करेंगे उनके एनालिसिस में बताएंगे कि after doing the post hoc Tukey H S D test we ended up with this conclusion that students की एज जो है वो डिफर करती है टीचर्स की एज से या नहीं करती, आपने बता देना, एंड देन पेरेंट्स की। अब अगर हम इसी को टी टेस्ट की बेस पे देखें, अगर आप टी टेस्ट देखें तो यहाँ पे राइट साइड पे जाने के बाद ये मेरे पास पेयर्ड वाइज टी टेस्ट है, मैं यहाँ पे ग्राफ को पेस्ट करता हूँ टी टेस्ट के ऊपर। अब देखें ये कहता है तीनों में ही फ़र्क है, तो अब आप क्या करेंगे, इसको बी कर देंगे, इसको सी कर देंगे, सिंपल, इतनी सी बात है। सो ग्रुप वन एंड ग्रुप टू में students teacher, students parents, teacher parents, तो आप इस तरीके से लेटरिंग कर देते हैं उसकी। दिस इज कॉल्ड लेटरिंग, ठीक है। और ये लेटरिंग आपने बतानी होती है जब भी कोई एनालिसिस करना है, तो आपने बताना है कि मैंने फलां टेस्ट यूज़ किया, उसकी अल्फ़ा की वैल्यू कितनी थी और बाकी वैल्यूज़ कितनी थी, और उसके लिए जो इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए होती है दैट रिजाइड्स हियर। ये है आपका ANOVA टेबल, यहाँ से यहाँ तक। ये ANOVA टेबल अक्सर औकात थीसिस में आपने पेस्ट करना होता है। दिस टेबल जो यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये टेबल, ठीक है, इसको बोलते हैं ANOVA टेबल, ठीक है। ये आपका डिस्क्रिप्टिव statistics है, फ्रॉम हियर अंटिल हियर, ये आपके डिस्क्रिप्टिव statistics है, ये जो है ये डिस्क्रिप्टिव statistics है, ये वाला है ANOVA टेबल।
And this is your Tukey HSD test with some kind of Cohen's d and mean critical p value and some other statistical analysis जो मैं अभी डिस्कस नहीं करने वाला because it will be too much for you at the moment. तो ये जो मेन चीज़ बतानी है आप किस तरीके से मल्टीवेरिएट एनालिसिस को स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये तीन आपके सामने आ गए। अब ये मैंने बिल्कुल बेसिक एनालिसिस आपको करके बताए हैं और बेसिक मल्टीवेरिएट एनालिसिस यानी कि तीन वैल्यूज़ को मैंने आपको analysis of variance करके बताया। But still there is there are lot of things to do जब बात आती है मल्टीवेरिएट स्टैटिस्टिकल एनालिसिस की। And people have written down lot of books on multivariate statistical analysis. ये एक छोटा सा काम नहीं है। अगर आप गौर करें तो ANOVA एक सेपरेट चीज़ है जो तीन वैल्यूज़ को आपस में कंपेयर करता है, ठीक है, डिपेंड करता है कि आपके पास कितने वेरिएबल्स हैं। मल्टी वेरिएशन, मल्टीवेरिएट एनालिसिस में आपके पास multivariate analysis of variance आ जाता है which is totally different repeated measure के साथ। ANOVA जो है ये बेसिकली ये भी आप मल्टीवेरिएट एनालिसिस के अंदर लगा सकते हैं which is actually called MANOVA. ANOVA को एज इट इज़ भी यूज़ कर सकते हैं। There are many other types of test जो आप यूज़ करते हैं। टाइम सीरीज़ को भी यूज़ करते हैं, then you can also use regression, correlation भी आप यूज़ कर सकते हैं, एसोसिएशन टेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, एंड then माइसलिनियस टेस्ट अदर भी हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास मल्टीपल टेस्ट statistics मौजूद हैं जो आपको सीखनी होती हैं एज ए डेटा साइंटिस्ट या एज ए डेटा एनालिस्ट, ठीक है। So this is how you can learn. And ये जो excel का पूरा एक डेटा नाइट हमारी चल रही है, excel नाइट चल रही है, इसके अंदर आप काफ़ी कुछ सीखने वाले हैं, जिसमें काफ़ी चीज़ें तो मैंने अभी तक आपको बता दी हैं। इसके अलावा आप खुद से भी टेस्ट कर सकते हैं, खुद से भी एनालिसिस कर सकते हैं और दलाइल की बेस पे कह सकते हैं कि कौन सी चीज़ किसके, किसके साथ डिफरेंस में चल रही है। ये हम क्यों करते हैं? क्योंकि जब हमारे पास डेटा आता है, बड़ी वैल्यूज़ को हम बार्स में शो करते हैं और हम बताते हैं कि ये वाली बार दूसरी बार से डिफरेंट है, क्यों डिफरेंट है, क्यों का आंसर स्टेटिस्टिकल एनालिसिस देते हैं। और इसी वजह से अगर बेसिक statistics आपको आती हो, you can do a lot of things. And believe me, life sciences या डिफरेंट किस्म की साइंसेज के अंदर ये जितने मैंने अभी तक टेस्ट बताए हैं, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ तक अगर आपको समझ आ गई है, write down in the comment section and in next lecture हम थोड़ा सा एडवांस लेवल पे भी इन चीज़ों को देखने वाले हैं।